इसमें ये नहीं बात हुई है कि मैं पहले मेरा मैं एलिजिबल था नहीं था, मैं पापी था नहीं था। मैं जैसा हूँ, जहाँ हूँ, वहाँ से मैं ये प्रार्थना करता हूँ कि मैं आपके तेज रूप का वर्ण करूँगा। भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात, जो सबको प्रकाशित कर रहा है, आपके इस तेज रूप को मैं वर्ण करूँगा, तेजस्वी बनूँगा, उत्साह के साथ काम करूँगा। जो हुआ सो हुआ, मेरे कर्म अब उत्तम रहेंगे। यही गीता का एसेंस है और यही इसको बहुत प्रकट रूप से कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में दिया गया है। तो सॉरी गिल्ट के साथ में, गिल्ट के साथ में कभी ईश्वर से प्रार्थना ना करें। जो हुआ, आप जन्म हो, आपके इस काल में, इस संसार में जन्म हुआ, इसका अर्थ है कुछ पाप थे, वरना आप मोक्ष में ही होते। तो कुछ तो पाप है तभी हम यहाँ पर हैं। जिस दिन पाप पाप किसको कहते हैं? अर्थात हमारे संस्कार में कुछ ऐसी बातें हैं जो हम सीधा अभी तक पूरी तरह से मोक्ष के साथ अलाइन नहीं हुए हैं। जो अलाइन होते हैं वो ऋषि बन जाते हैं, वो फिर यहाँ पर अपना कर्तव्य कर्म कर कर आगे निकलते हैं। तो ये ये भाव है पॉजिटिविटी के साथ।